Hi dear students, welcome to school.com English classes. I am VINAY KUMAR. We are going to study the chapter The RATTRAP of class 12th. हमने आपको बता दिया था, एक बार फिर से ओवरव्यू ले लेते हैं इस स्टोरी का। क्या है कि एक बैगाबॉन्ड जो कि घूमता हुआ एक क्रॉप्टर के घर पे पहुँचता है, क्रॉप्टर के घर से कुछ पैसे चोरी करके एक जंगल में आ जाता है और जंगल में आने के बाद उसे रास्ता नहीं मिलता, वो भटक जाया करता है और फिर बहुत ज़्यादा थका हारा लेट जाता है। जब भी लेटता है तो उसे कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं और उन आवाज़ों की तरफ चलना शुरू करता है और एक फोर्ज पे पहुँचा करता है, है ना। फोर्ज ये जो आयरन मिल है, यहाँ पर काम चल रहा है, अभी भी नाइट टाइम होने वाला है, इवनिंग टाइम हो गया है और काम चल रहा है। अभी बारिश हो रही है, भीग चुका है ये पूरी तरीके से, काफ़ी सर्दी का टाइम है। अपने आप को वार्म करने के लिए ये उस फोर्ज के अंदर चला जाता है। फोर्ज वो जगह जहाँ पर ब्लैक स्मिथ काम किया करते हैं, तो उस जगह पर जाकर वहाँ फर्नेस को जलते हुए देखता है। बहुत ही अट्रैक्टिव प्लेस है नाइट स्पेंड करने के लिए। उसके पास जाकर वो उससे परमिशन पूछता है, परमिशन लेता है कि क्या मैं यहाँ पे रुक सकता हूँ। तो वो जो वहाँ पे ब्लैक स्मिथ है वो बिना देखे ही उसे परमिशन दे दिया करता है और टी कंसेंट उसे प्रोवाइड कर दिया करता है और वो जाकर उस फोर्ज के पास लेट जाया करता है। ये उसके लिए कंफर्टेबल प्लेस है। इतने पास लेटता है कि उसके कपड़ों में से भाप निकलना शुरू हो जाती है। तो वहाँ पर इंस्पेक्शन के लिए उस रेम्सो आयरन मिल का जो मालिक है वो टाइम टाइम पर आता रहता है। तो जब वो वहाँ पर आया हुआ था इस बार नाइट इंस्पेक्शन के लिए, देखने के लिए कि आखिरकार क्या चल रहा है, तो देखता है कि कोई एक रैग मफिन वहाँ पे लेटा हुआ है, फटे पुराने कपड़ों पहने हुए कोई व्यक्ति वहाँ पर पड़ा हुआ है। तो वो उसके पास जाकर देखता है, उसका हैट हटाता है और चौंक कर एकदम कहता है कि नील सोलोप, तुम तुम यहाँ कैसे, है ना। तो ये बड़ा शॉकिंग थिंग है कि इस ट्रैम्प को, जो कि एक चोर है, अभी पैसे चुरा के लेके आया है, उसको देखकर ये ये बोलता है कि नील सोलोप, तुम तुमने कैसी हालत कर ली ये, आ, तुम किस तरीके से ऐसे भटकते फिर रहे हो, शायद तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ है, है ना, शायद चीज़ें तुम्हारे साथ दिन ब दिन ख़राब होती चली गई हैं और तुम्हें रेजिमेंट से इस तरीके से। अब ये सारा कुछ जब वो बैगाबॉन्ड या फिर ट्रैम्प कह सकते हैं वो सुन रहा था, तो उसे इन सारी चीज़ों पे समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। फिर उसने सोचा क्यों ना इसे सच बता दिया जाए। किसने? ट्रैम्प ने सोचा कि नील जो रैम्सो आयरन मिल का मालिक है उसे नील सोलोप वगैरह ये सब कुछ वो नहीं जानता है, ये सारी चीज़ें उसे बता दी जाएं। लेकिन फिर उसने सोचा ऐसा करने से उसे क्या फ़ायदा होने वाला है। उसने फ़ायदा लेने के लिए एक बार फिर से कुछ भी नहीं बोला, और कुछ ना बोलने का मतलब यहाँ पे हो गया झूठ, है ना। तो फिर जो है दोबारा से <clears throat> वो पूछता है, कहता है कि चलिए आप ऐसा करिए, उस रैमजो आयरन मिल का मालिक कि आप हमारे घर पे चलिए और अपने ये सारे कपड़े वगैरह उतार के फेंक दीजिए। तो कुछ भी नहीं बोलता, मना करता है ट्रैम्प कि मैं नहीं जा रहा घर पे, मुझे घर पे नहीं जाना है, नो नो बोलता रहता है कंटिन्यू। तो वो जो रैमजो मिल का मालिक है वो काफ़ी उससे इंसिस्ट किया करता है, कहता है कि शायद तुम इस वजह से घर पे नहीं जा रहे हो कि मेरी बीवी जो है वो देखकर क्या कहेगी, मेरे बच्चे क्या देखकर कहेंगे। तो बताता है कि मेरे घर पे अब कोई भी नहीं है, आप चिंता मत करो, निश्चिंत होकर मेरे घर पे चलिए। मेरे जो लड़के हैं वो बाहर पढ़ने के लिए गए हुए हैं और मेरी बीवी की डेथ हो गई है और मेरी केवल एक बड़ी वाली बेटी है जो वही मेरे साथ रहा करती है। बहुत समझाता है लेकिन वो मानने के लिए तैयार नहीं होता, ऐसा हमने आपको लास्ट लेक्चर में बता रखा था। तभी क्या होता है, वो वहाँ पे लास्ट लाभ देकर वहाँ से चल दिया करता है, चला जाता है। और लास्ट लाभ का मतलब जो ब्लैक स्मिथ वहाँ पे बैठा होता है वो अच्छी तरीके से समझ जाता है कि इसका मतलब क्या है, है ना। तो वो इसका मतलब ये समझता है कि जो मालिक हैं उन्होंने जो लास्ट लाभ दिया है, अब अभी भी उन्हें कुछ कहना था लेकिन उन्होंने कहा नहीं है और वहाँ से बिना कहे चले गए हैं, इसका मतलब कुछ और घटित होने वाला है। वो जाते हैं, उसके जस्ट आफ्टर सम टाइम वहाँ पर एक कैरिज आके रुका करती है और उसमें दो लोग निकलते हैं, एक है लड़की है और दूसरा एक उसका असिस्टेंट है। असिस्टेंट के हाथ में फ़र कोट वगैरह है। वो आकर उस ट्रैम को बड़े ही प्यार से ट्रीट किया करती है, फ्रेंडली मैनर में उसे कन्विंस किया करती है, किसी भी तरीके से <clears throat> परसुएट करती है और कहती है कि आप चिंता ना करें, जिस तरीके से मैं आपको यहाँ से ले जा रही हूँ उसी तरीके से आपको वहाँ से घर से भेज दिया जाएगा। तो ये जो है <clears throat> कहीं ना कहीं ये सोचता है कि अ, अगर ये यहाँ से ले गई मुझे और कुछ गड़बड़ हुआ तो हो सकता है मुझे पुलिस से पकड़वा दे। ऐसा पकड़वा क्यों दे, क्योंकि ये तो पहले से ही क्या है, चोर है। और इस तरीके की फीलिंग्स जो है, इस तरीके की अंडरस्टैंडिंग जनरेट हो चुकी होती है किस उस लड़की के अंदर भी, एडला विलमेंसन के अंदर भी। वो इसे देखते ही ये समझ जाती है कि या तो ये व्यक्ति जो है कुछ चुरा के भागा है या फिर कहीं जेल से भागा हुआ है। तो इस तरीके की भावनाएँ जो है इस व्यक्ति के अंदर भी चल रही होती हैं, जो ट्रैम्प है उसके अंदर भी। तो वो सोच रहा होता है कि कहीं फंस ना जाएं। अब वो एक तो गुनाह कर चुका है, एक एक चक्कर में तो फंस चुका है, अब दोबारा से इसमें नहीं पड़ना चाहता है। तो लेकिन फिर क्या है कि काफ़ी परसुएशन के बाद, बहुत ज़्यादा उसे मनाने के बाद वो मान जाता है और उस लड़की के साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है। और he accepted the fur coat which the valet handed him. ये बता दिया था हमने आपको, वो जो वैलेट होता है उसे फर कोट जो प्रोवाइड करता है वो उसे ले लिया करता है with a deep bow. Threw it over his rags, अपने जो कपड़े पुराने फटे पुराने जो पहने हुआ करता है उसे उतार के फेंक देता है। And followed the young lady out to the carriage, और उस यंग लेडी का पीछा करना शुरू कर देता है, उसके पीछे पीछे चल देता है। कैरेज जहाँ पे खड़ा होता है, वाहन जहाँ पे खड़ा होता है उसके पास तक। Without granting the astonished blacksmith so much as a glance, और उसकी तरफ एक नज़र भी नहीं देखा करता है। किसकी तरफ? जो ब्लैक स्मिथ है वहाँ पे चौंका हुआ बैठा है। But while he was riding up to the manor house he had evil forebodings.
अ, लेकिन जब वो वहाँ से चल रहा होता है गाड़ी में बैठकर उस मालिक के घर की तरफ को, तो उसके दिमाग में बड़े बड़े बुरे बुरे विचार आ रहे होते हैं, बहुत अजीब सी थिंकिंग उसकी बन जाती है। सोच रहा होता है why the devil did I take that fellow's money, आखिरकार मैंने उस आदमी का पैसा क्यों चुराया है ना, उसी की वजह से ये सारी समस्याएँ तो उत्पन्न हो रही हैं। अगर वो उसका पैसा चुरा के वहाँ से नहीं भागता, जंगल में नहीं फंसता, जंगल में नहीं फंसता तो यहाँ पे नहीं आया होता, यहाँ पे नहीं आया होता तो इस तरीके से गाड़ी में बैठकर नहीं जा रहा होता। आगे उसके साथ क्या होने वाला है कुछ नहीं पता। ही थॉट, उसने सोचा, now I am sitting in the trap and will never get out of it. अब मैं एक जाल में फंस चुका हूँ और मुझे लग रहा है एक के बाद एक और अंदर इसके अंदर जाता चला जा रहा हूँ, अब मैं शायद इसके बाहर कभी ना आ पाऊँ। The next day was Christmas. अगले ही दिन क्या था, क्रिसमस था, क्रिसमस ईव था। And when the ironmaster came into the dining room for breakfast, he probably thought with satisfaction of his old regimental comrade who had run across so unexpectedly. अब वो जो डाइनिंग रूम में आ रहा है ना आयरन मास्टर, तो अपने पुराने साथी के बारे में सोच रहा है जो अचानक ही एक ऐसी जगह पर मिल गया जहाँ पर उसे उम्मीद नहीं थी। First of all we must see to it that he gets a little flesh on his bones, he said to his daughter who was busy at the table. तो चलो पहले तो ये देखते हैं थोड़ा बहुत उसके अंदर कुछ केवल हड्डियाँ ही हड्डियाँ हैं, कुछ बचा हुआ है, कोशिश करते हैं किसी तरीके से थोड़ा सही करने की। He said to his daughter, अपनी बेटी से बोलता है, who was busy at the table, जो कहाँ थी, व्यस्त थी बहुत ज़्यादा टेबल पर। And then we must see that he gets gets something else to do than to run around the country selling rat traps. Who was busy at the table, है ना, तो उससे बेटी से कहता है एंड then, और तभी क्या होता है, we must see, चलिए हम ये समझते हैं, ये पता करते हैं, that he gets something else to do than to run around the country selling rat traps, कि बेचारा ये रेट ट्रैप्स वगैरह गांव में इधर उधर भटकता रहता है बेचते हुए, क्या उसके लिए और भी कुछ करने की व्यवस्था की जा सकती है, है ना। इस तरीके का अरेंजमेंट्स, ऐसी बातें कर रहे हैं वो कि, किसी भी तरीके से इसका हो सके जैसे भी पॉसिबल तो भला किया जा सके। It's clear that things have gone downhill with him as badly as that, said the daughter. तो डॉटर उसकी बोलती है कि हाँ ऐसा लग रहा है कि इतना सारा कुछ बुरा हो गया, बेचारे को रेड ट्रैप सेलिंग करनी पड़ी, बेचारा सूख गया है बिल्कुल, हड्डियाँ बची हैं, मांस भी नहीं रहा उसकी बॉडी पर, है ना। तो बहुत ज़्यादा बुरा हुआ है उसके साथ, शायद जितनी भी बुरी चीज़ें हो सकती हैं उसके साथ हुई हैं। Last night I did not think there was anything about him to show that he had once been an educated man. जब मैंने उसे रात में देखा तो उसकी बेटी कहती है कहीं ना कहीं मुझे थोड़ा सा अजीब लग रहा है पापा, कारण क्या है कि जब मैंने उसे लास्ट नाइट देखा था तो किसी भी एंगल से मुझे ये नहीं लगता है कि वो एक पढ़ा लिखा वेल एजुकेटेड पर्सन है, है ना, थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा रहा होगा। You must have patience my little girl, said the father. लेकिन उसका जो पिता है वो क्या बोल दिया करता है कि थोड़ा धैर्य रखो बेटी, है ना? कुछ धैर्य रखो, सब कुछ समझ आ जाएगा तुम्हें। As soon as he gets clean and dressed up you will see something different. जैसे ही वो अपनी साफ सफाई किया करता है, जो गंदे कपड़े उतार के फेंकता है, तो तुम्हें कुछ और ही नजर आएगा, है ना? जो जिस तरीके से तुम देख रही हो, जिस परसेप्शन से, तो वो सारी चीज़ें तुम्हें एकदम अलग नजर आएंगी। थोड़ा साफ साफ तो हो लेने दो उसे, नहा धो तो लेने दो। Last night he was naturally embarrassed. वो ऐसा क्यों लग रहा था पता है? क्योंकि वो स्वाभाविक रूप से बहुत ज़्यादा शर्मिंदा था जब तुम कल मिली थी उसे। The tramp manners will fall away from him with the tramp clothes. जैसे जैसे वो अपने जो ट्रैम्प के कपड़े जो पहने हुए हैं, फालतू जो आवारागर्दी कपड़े पहने हुए हैं ना, जैसे ही वो उतार के फेंकता है, उसके जो तौर तरीके वो भी बदल जाएंगे, आप देखना। कौन कह रहा है? जो मैनर है वो कह रहा है अपनी डॉटर से, मालिक अपनी बेटी से। Just as he said this the door opened and the stranger entered. जैसे ही उसने ऐसा सब कुछ कहा, एकदम दरवाजा खुलता है, अजनबी वहां पे प्रवेश करता है। Yes, now he was truly clean and well dressed. क्या है, अब वो पूरी तरीके से साफ स्वच्छ है, अच्छी तरीके से कपड़े पहने हुए है। The valet had bathed him, और जो वैलेट है उसने उसे नहला दिया है। कट his hair, उसके बाल काट दिए, एंड शेव्ड हिम, उसके सेव भी कर दिया है। Moreover, he was dressed in a good looking suit of clothes which belonged to the iron master. अब वो जो है वो बहुत शानदार कपड़े पहने हुए है, एकदम क्लीन है, और ये जो सूट पहने हुए है वो किसका है? आयरन मास्टर का ही है। He wore a white shirt and a starched collar and hole shoes. उसने क्या पहन रखा है? वाइट शर्ट पहन रखी है, स्टार्च कॉलर एक और होल शूज़, स्टैच कॉलर, वो सूट वगैरह पूरा बना ठना है अच्छी तरीके से, पूरे शूज़ पहने हुए हैं। होल शूज़ का मतलब जो बूट टाइप के। But although his guest was now so well groomed, the iron master did not seem pleased. अरे यद्यपि जो गेस्ट है, जो वहाँ पर आया हुआ अतिथि ट्रैम्प आवारा, उसे अब सही तरीके से कर दिया, साफ सफाई कर दी है उसकी, वेल ग्रूम्ड है, अच्छी तरीके से सजा समरा हुआ वहाँ पे आया हुआ है, लेकिन क्या होता है जो आयरन मास्टर है वो उसे देखकर खुश नहीं होता। What did it happen, ये आखिरकार कैसे हुआ? He looked at him with puckered brow, उसके माथे पर सिलवटें हैं और उसकी तरफ देखता है। And it was easy to understand that when he had seen the strange fellow in the uncertain reflection from the furnace, he might have had made a mistake. He might have made a mistake. हो सकता है कि उसने जब फर्नेस की हल्की सी रोशनी आ रही थी और तब जबकि ये बहुत ज़्यादा गंदा भी था, इस व्यक्ति को देखा तो शायद उसने इसे पहचानने में कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक कर दी है ना, शायद उसने मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है उससे, उसने अपने जो साथी को समझकर किसी और को घर पे ले आया है। अब उसे देखकर ऐसा एहसास हो रहा है, है ना। उसने अब डे लाइट में देखा, काफ़ी दिन है, खूब अच्छी तरीके से रोशनी है, तब देख रहा है तो उसे चेहरा अलग नज़र आ रहा है in comparison of that which he had Seen last night. It was impossible to mistake him for an old acquaintance. इतना तो असंभव है कि वो अपने एक पुराने परिचित को इतने दिन दहाड़े इस तरीके से पहचानने में असमर्थ हो, उसे ना पहचान पाए। What does this mean he thundered. काफ़ी तेज से दहाड़ पड़ा, एकदम गरज पड़ा उसके ऊपर। इसका मतलब क्या हुआ? The stranger made no attempt to dissimulate. उसने जो कुछ भी था उसे झुटलाने की कोशिश नहीं की, है ना, कुछ भी नहीं बोला। स्ट्रेंजर जो वहाँ पे था उसने कुछ भी नहीं बोला, वो उसके ऊपर चिल्ला रहा था लेकिन वो कुछ नहीं बोल रहा था। कौन? स्ट्रेंजर, अब वो tramp, vagabond. He saw at once that the splendour had come to an end. अब वो ये समझ गया था ये जो शान है, वैभव है, ये सब कुछ क्या है, एकदम खत्म होने वाला है। जो कुछ भी था बस यही था, इतना ही उसे एंजॉय करना था, हो गया। It is not my fault sir, he said. अब वो जो ट्रैम्प है या स्ट्रेंजर कह सकते हो, उसने कहा श्रीमान इसमें मेरी गलती नहीं है। I never pretended to be anything but a poor trader. देखो मैंने कभी भी ये बनने की कोशिश नहीं की कि मैं आपका मित्र हूँ या मैं एक बहुत अमीर आदमी हूँ, मैंने कुछ भी बनने की कोशिश नहीं की। मैं तो केवल एक अपना बेचारा गरीब सा व्यापारी जो मतलब सेलर वगैरह है RATTRAP का, वही था और कुछ भी नहीं। And I pleaded and begged to be allowed to stay in the forge. और मैंने आपसे कितनी प्रार्थना की, याचना की, मैंने कहा आपसे कि मुझे यहीं पर फोर्ज में रहने दो, मुझे आपके साथ आपके घर पर नहीं चलना है। But no harm has be has been done. लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, कोई नुकसान नहीं हुआ। At worst I can put on my rags again and go away. हाँ, सबसे बुरा क्या हो सकता है मेरे साथ, मुझे ये कपड़े उतारने पड़ेंगे और मुझे वही पुराने फटे हुए चीथड़े दोबारा से पहनने पड़ेंगे, पहन लूँगा, कोई बात नहीं है। Well said the iron master, ठीक, बहुत अच्छे। हेजिटेटिंग अ लिटिल, थोड़ा सा झिझकते हुए उसने कहा, it was not quite honest either. लेकिन फिर भी एक चीज़ तो तुम्हें समझनी चाहिए ना, जो भी तुमने किया है वो किसी भी तरीके से ऑनेस्ट नहीं, ईमानदारी वाला काम तो नहीं है। You must admit that, इस चीज़ से तो तुम्हें सहमत होना ही पड़ेगा। And I should not be surprised if the sheriff would like to have something to say in the matter. और मुझे बिल्कुल भी शायद आश्चर्य ना हो, ये कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि अगर मैंने कोई कानूनी अधिकारी है उसे बुला लिया तो इस मामले में क्या कहने वाला है तुमसे, है ना। तुम समझ सकते हो कि उसे धमकी भी दे रहा है प्यार से कि जो पुलिस वाले या कोई भी आएँगे तो तुम्हें पकड़ कर क्या कहेंगे, तुमने धोखा दिया है नहीं दिया है, वो तो वो समझाएँगे तुम्हें, है ना। इस तरीके से वो उसे समझाने की कोशिश कर रहा है। The tramp took a step forward and struck the table with his fist. अब क्या करता है ट्रैम्प जो है वो आगे बढ़कर आया करता है और आगे बढ़ के एक पास में टेबल पड़ी होती है, काफ़ी तेज से उस टेबल के ऊपर मुक्का मारता है, है ना, और मुक्का मारकर कुछ बोलना शुरू करता है। Now I am going to tell you mister iron master, अब मैं आपको बताने वाला हूँ mister iron master how things are, जो वास्तव में चीज़ें हैं वो हैं कैसी। He said, उसने कहा, this whole world is nothing but a big rat trap. समझाऊं मैं तुम्हें क्या है ये जो पूरा का पूरा संसार है ना, पूरा ये एक बड़ा सा रैट ट्रैप है, चूहेदानी है ये, और कुछ भी नहीं है। All the good things that are offered to you are nothing but cheese, rinds and bits of pork. तो आपको बताएँ हम कि जो ये पूरा का पूरा संसार है बहुत बड़ा एक पिंजड़ा है और इसके अंदर बहुत आकर्षक चीज़ें जो हुआ करती हैं ना, वो बेट हैं। बेट का मतलब क्या है? चारा आपको फंसाने का, है ना। चीज़ रिंस, चाहे आप चीज़ के टुकड़े वगैरह देख लो या सुअर का मांस जो कुछ ही होता है उसका जो चूहों को बहुत ज़्यादा पसंद हुआ करता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर रखी हैं। जिस तरीके से आदमी को बहुत सारी चीज़ें अच्छी अच्छी लगती हैं, पसंद होती हैं, उनको पकड़, उनको लेने के चक्कर में, उनको पाने के चक्कर में वो एक बहुत बुरे जंजाल में फंस जाया करता है, है ना। और वो अपनी जो डायरेक्शंस हैं उनसे भटक जाया करता है। बिल्कुल उसी तरीके का है पिंजड़ा और ये संसार, दोनों सिमिलरिटी है कहीं ना कहीं इन दोनों में। Set out to drag a poor fellow, ये जो सारी चीज़ें हैं, अच्छी अच्छी आकर्षक चीज़ें, बेचारे जो सीधे साधे लोग हैं, भोले वाले लोग हैं, उनको फंसाने के लिए ये सारी कुछ रखी गई हैं। समझ रहे हैं ना आप? इनटू ट्रबल, और ये सारी चीज़ें जो हैं धीरे से उन्हें किस में डालती हैं? समस्या में डालती हैं, परेशानी में डालती हैं। And if the and if the sheriff comes now and locks me up for this, then you, Mister Iron Master, must remember that a day may come when you yourself may want to get a big piece of pork and then you will get caught in the trap. अगर मुझे शरीफ आकर उठाकर ले जाता है, मुझे जेल में बंद कर देता है, तो मिस्टर आयरन मास्टर एक चीज़ आप भी ध्यान रखना और बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखना कि हो सकता है कि एक दिन तुम्हारी भी लाइफ में आए जिस दिन आप एक बहुत आकर्षक चीज़ के पीछे पड़ जाओ, है ना। आपको ज़्यादा पैसा कमाना हो, कोई भी चीज़ हो सकता है अट्रैक्ट कर जाए आपको और उस चीज़ को पाने के चक्कर में आप उसके पीछे लग जाओ, है ना। और वो किसकी समान होगा? Yourself may want to get a big piece of pork, है ना। तो आप क्या है कि इस पॉर्क के बड़े से टुकड़े को पाना चाहो, and then you will get caught in the trap, और फिर क्या हो, तुम भी उस ट्रैप में फंस जाओ। अब सुअर का मांस का टुकड़ा होता है वैसे तो ये जो बहुत ही कॉमन है यूरोप में। And then you will get caught in the trap, और फिर आप उस जंजाल में फंस जाओगे, है ना। फिर समझ लेना जिस तरीके की सिचुएशन मेरे साथ हो रही है ना, उसी तरीके की तुम्हारे साथ भी हो सकती है, और ये कोई इम्पॉसिबल नहीं है और बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हर इंसान इस दुनिया में जो भी है वो किसी न किसी चीज़ की प्रति तो अट्रैक्ट हो, होता ही है। और जैसे ही हम किसी दूसरी चीज़ की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, अपनी जो भी मोरल वैल्यूज़ हैं उन्हें खो बैठते हैं, हमारी जो इमेज है सोसाइटी में वो ख़त्म हो जाती है और हम उठाकर जेल में बंद कर दिए जाते हैं, है ना। तो जो भी हमारा काम है हमें उसे करना चाहिए, फालतू की चीज़ों में हमें नहीं पड़ना चाहिए। और किसी भी इंसान को अगर आप फंसाना चाहते हो तो हो सकता है एक दिन तुम भी फंस जाओ। The iron master began to laugh.
अब क्या होता है, इतना बड़ा ज्ञान जब उसने दिया ट्रैम्प ने, क्या उसके मन में जो कुछ ही आया वो उसने बोल दिया, है ना। आयरन मास्टर ये सुनकर हंसने लगा, क्या बात है, मतलब हम बात कर रहे हैं तुझे यहाँ से भगाने की, तुझे पकड़वाने की, और तू हमें लेक्चर झाड़ रहा है, है ना। तो बेवकूफ़ी वाला लेक्चर सुन के आयरन मास्टर हंसने लगा। That was no so badly said my good fellow. अरे चलो तुमने जो कुछ भी समझाया इतना बुरा भी नहीं था, सही है, कोई बात नहीं है। Perhaps we should let the sheriff alone on Christmas Eve, but now get out of here as fast as you can. चलो शायद मुझे ऐसा लगता है कि मुझे शेरिफ के साथ ही यहाँ पर खाना वाना करना पड़ेगा। मैंने कॉल तो कर दिया है, अब शेरिफ यहाँ पे आएगा तो मैं बोल दूंगा उसे कुछ नहीं है, क्रिसमस ईव थी इसलिए तुम्हें बुलाया है, उसके साथ खाना वाना हो जाएगा, कोई बात नहीं है, और जितनी जल्दी हो सकता है यहाँ से निकल के भाग, जल्दी से निकल जाए यहाँ से। किससे बोलता है आयरन मास्टर? उसी ट्रैम से, उसी वेगाबॉन्ड से। Was just as the man was opening the door the daughter said, लेकिन जैसे ही वो जो आदमी था दरवाज़ा खोल रहा था, उसकी बेटी ने कहा, I think he ought to stay with us today, कि मुझे ऐसा लगता है कि इस आदमी को हम लोगों के साथ ही रुक, रुकना चाहिए, एक दिन तो कम से कम रुकना ही चाहिए, आज तो रुकना ही चाहिए। I don't want him to go, मैं नहीं चाहती कि वो यहाँ से जाए। And with that she went and close the door, फिर यही कहकर वो गई और उसने दरवाज़ा बंद कर दिया।